दोस्तों, यहाँ पर इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे EWS रिजर्वेशन के बारे में। EWS रिजर्वेशन जिसका पूरा के नाम है इकोनॉमिकली वीकर सेक्शंस, और आरक्षण का ये एक बहुत ही नया स्वरूप है। इस स्वरूप में जो आरक्षण दिया जा रहा है उस आरक्षण के मायने हम यहाँ पर समझने की कोशिश करेंगे। बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट्स हैं जो EWS रिजर्वेशन का लाभ पूरी तरह से नहीं ले पा रहे हैं। क्या वास्तविक लाभ लाभ EWS श्रेणी के जो भी कैंडिडेट्स हैं उनको मिल पा रहा है, और अगर नहीं मिल पा रहा है तो क्यों नहीं मिल पा रहा है, इसके लिए कौन जिम्मेदार है, क्या पूरी प्रक्रियाएँ हैं और क्यों ये जो है यहाँ पर बहुत ही उलझा हुआ सा लगता है। अन्य राज्यों की हम लोग बात करेंगे, अन्य राज्यों में किस तरीके से EWS को रिजर्वेशन दिया जा रहा है और उसका कितना लाभ वहाँ पर मिल रहा है, जबकि मध्यप्रदेश में हजारों हजार युवा इस EWS आरक्षण के वास्तविक लाभ से वंचित हैं। यहाँ पर हम लोग पूरा डिस्कशन करेंगे इस वीडियो में इसी टॉपिक पर। वीडियो को पूरा देखिएगा, अगर वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक जरूर करिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर जो विषय है वो है कि उच्च माध्यमिक शिक्षक जो कि परीक्षा हुई थी उसमें EWS कैटेगरी को आरक्षित वर्ग के समान, आरक्षित वर्गों के समान जो न्यूनतम अंक हैं उसमें छूट प्रदान नहीं की गई है। यहाँ पर हमारे साथ काफ़ी लोग जो कि EWS संगठन से जुड़े हुए हैं, आप भी उन लोगों से जुड़ सकते हैं। इसमें प्रदेश सचिव जो कि EWS संघर्ष समिति के हैं, उनका यहाँ पर आप उनसे जुड़ सकते हैं। इसके अलावा आप यहाँ पर विजय सिंह राजपूत जी जो कि प्रदेश उपाध्यक्ष हैं, उनका नंबर यहाँ पर आपको दिख रहा है। संजय रघुवंशी जी छिंदवाड़ा से हैं, इनका नंबर आपको दिख रहा है। प्रदेश प्रवक्ता करण सिंह राजपूत जी हैं, इनसे आप जुड़ सकते हैं। धीरेन्द्र गुप्ता जी से आप जुड़ सकते हैं और गंधर्व मिश्रा जो कि प्रदेश कोषाध्यक्ष हैं, इनसे आप जुड़ सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों मैं आपको सबसे पहले बता देना चाहता हूँ कि EWS वर्ग जो है उसको यहाँ पर उच्च माध्यमिक माध्यमिक शिक्षक भर्ती में जो है आरक्षित श्रेणी में आने वाले जो अभ्यर्थी हैं उनको 75 में पास माना जाता है, जबकि EWS श्रेणी को सामान्य वर्ग के समान 90 अंकों में पात्र माना जाता है या पास माना जाता है। तो यहाँ पर राजस्थान में जो शिक्षक पात्रता परीक्षा 2020-21 हुई है उसमें EWS को SC, ST, OBC के समान न्यूनतम अंकों में छूट प्रदान की गई है, जो कि एक हम दस्तावेज आपको दिखाएंगे उसमें उल्लेखित है। इसके अलावा दोस्तों बात करें उत्तराखंड की शिक्षक पात्रता परीक्षा की, तो उसमें भी 2019-20 में EWS श्रेणी को OBC के समान पात्रता के अंकों में छूट प्रदान की गई है। यूजीसी नेट 2020-21 एवं समस्त एसएससी और केंद्र सरकार की विभिन्न भर्तियों में EWS को एससी, एसटी, ओबीसी के समान रियायतें प्रदान की गई हैं और विज्ञापन इसके बारे में भी हम आपको बताएंगे। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर हम लोग देखते हैं कि भारत सरकार द्वारा 103वां संविधान संशोधन अधिनियम 2011 में सॉरी 2019 में स्पष्ट उल्लेख किया गया है कि ईडब्ल्यूएस को एससी, एसटी, ओबीसी के समान समस्त रियायत प्रदान की जाएगी, जिसका मूल आधार आर्थिक पिछड़ापन है। तो यहाँ पर जो कि बहुत सारी जो है यहाँ पर बात करें तो रियायतें दी जा रही हैं, लेकिन मेन जो रियायत है वो है आपकी पात्रता अंकों में छूट, तो वो यहाँ पर ईडब्ल्यूएस श्रेणी को नहीं मिल रही है। और यहाँ पर दोस्तों एक बात और है कि मध्य प्रदेश उच्च माध्यमिक शिक्षक और माध्यमिक शिक्षक भर्ती परीक्षा 2018-19 में ईडब्ल्यूएस को आरक्षण तो एससी, एसटी, ओबीसी के समान 10 प्रतिशत दिया गया है, परंतु आरक्षित वर्गों के समान रियायतें प्रदान नहीं की गई हैं। तो यहाँ पर आप विचार करें, माननीय मुख्यमंत्री जी के नाम ये संदेश यहाँ पर समस्त ईडब्ल्यू श्रेणी के जो अभ्यर्थी हैं उनके द्वारा दिया गया है। तो अर्हता अंक जो है उनको 50 परसेंट यानी कि 75 करवाने का यहाँ पर माननीय मुख्यमंत्री जी से जो है निवेदन किया गया है, ताकि आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग को सरकार द्वारा ईडब्ल्यू श्रेणी में जो लाभ दिया जा रहा है उस आरक्षण का वास्तविक रूप से लाभ यहाँ पर उन्हें मिल पावे। तो ये पूरी की पूरी दोस्तों यहाँ पर चीज़ें हैं। ईडब्ल्यू श्रेणी के जो भी लोग हैं वो यहाँ पर जो है इस बात को अच्छे से समझ सकते हैं कि यहाँ पर उनको पूरा लाभ नहीं दिया जा रहा है। 50 परसेंट जो कि एक पासिंग मार्क्स होते हैं जिनको रियायतें प्रदान की गई हैं उन कैटेगरीज के लिए, तो वो यहाँ पर ईडब्ल्यूएस को नहीं दिया जा रहा है, जिसके कारण ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के बहुत सारे लोग जो कि 89 पर आकर, 88 पर आकर या 86 पर, 84 पर आकर भी पिछड़ गए हैं, अपना लाभ नहीं ले पाए हैं। तो यहाँ पर दोस्तों इस वीडियो में हमने यहाँ पर बातें की हैं इन चीज़ों के बारे में, और डिटेल्ड वीडियो आपको डिटेल्ड में इसके बारे में जो दस्तावेज हैं वो आपको मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में एक पोस्ट दूंगा, उस पोस्ट पर जाकर आप इन सभी दस्तावेजों को देख सकते हैं। यहाँ पर चेक कर सकते हैं कि ईडब्ल्यूएस श्रेणी का मध्य प्रदेश में किस प्रकार से ईडब्ल्यूएस श्रेणी को आरक्षण दिया जा रहा है और अन्य राज्यों में किस प्रकार से दिया जा रहा है। तो जबकि चूँकि अन्य राज्यों में एक समान स्थिति लागू है, हम राजस्थान की बात करें या उत्तराखंड की बात करें तो वही स्थिति मध्य प्रदेश में भी लागू होना चाहिए। 75 अंकों में ईडब्ल्यूएस श्रेणी के कैंडिडेट्स को पात्र माना चाहिए, जाना चाहिए। ये यहाँ पर ईडब्ल्यूएस श्रेणी की तरफ से यहाँ पर एक विशेष मांग और तार्किक मांग भी है दोस्तों, क्योंकि अन्य राज्यों में जब चूंकि लागू हो सकता है तो मध्य प्रदेश में क्यों लागू नहीं हो सकता। तो यहाँ पर इस वीडियो में हमने डिस्कस किया इस टॉपिक को। तो अगर आप ईडब्ल्यूएस श्रेणी के अभ्यर्थी हैं तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, लाइक करिएगा और हमारे चैनल पर अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thank you very much.